हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की तरफ से दो तीन नई नोटिफिकेशन जिन्होंने जारी की हैं H P D El Ed C T 2020 की जो काउंसलिंग के रिगार्डिंग, और इन्होंने जो मेरिट लिस्ट भी जारी कर दी है ऑल कैटेगरी वाइज जो है। तो पूरी जानकारी आपको बताऊंगा इस वीडियो के बारे में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो जो है ये होने वाली है, तो वीडियो को स्किप जरा भी ना करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैंने ये हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की ऑफिशियली वेबसाइट ओपन कर लिया है। तो इसमें आपको यहाँ नोटिफिकेशन में जाना है। यहाँ पे नोटिफिकेशन में जब आप क्लिक करोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे इन्होंने नोटिफिकेशंस जो हैं जारी की हैं, जो कि जो H P D El Ed C E T 2020 का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था, तो उसकी जो है इन्होंने सब्सिडाइज्ड और नॉन सब्सिडाइज्ड सीटें जो है इन्होंने बता रखी हैं इसमें। तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है ये है मेरिट वाइज जो और डेट वाइज जो ऑल कैंडिडेट्स की जो काउंसलिंग होगी, तो इन्होंने बता रखा है। इसके पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं हम। तो दोस्तों, ये मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। तो इसमें इन्होंने D El Ed C E T 2020 से 22 का जो बैच है उसके लिए इन्होंने जो list of merit wise and date wise all candidates of D El Ed C T 2020 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके अकॉर्डिंगली जो है इन्होंने ये रो नंबर वाइज जो है आपके नाम जो है यहाँ पे बता रखे हैं, फादर्स नेम भी बता रखा है, कैटेगरी कौन सी है, sub category, date of birth, marks का आपके कितने हैं और डेट ऑफ काउंसलिंग कब जो है इन मार्क्स की काउंसलिंग जो है, जितने मार्क्स हैं मैं उसकी नोटिफिकेशन भी आपको बताऊंगा, कितने मार्क्स से लेकर कितने मार्क्स तक जो है किस दिन जो है काउंसलिंग होगी वो भी। पर इन्होंने जो है ये सीरियल नंबर वाइज जो है रो नंबर वाइज आप देखते हैं कि इन्होंने जारी की हुई है, डेट अलॉट किया हुआ है कि इस दिन जो है उनकी काउंसलिंग होगी। तो दोस्तों, ये काफ़ी सारी लंबी वीडियो जो है होने वाली है। तो दो सौ सतारह पेजेस की जो है ये पीडीएफ है। तो मैं आपको इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, या आप HPBOSE की ऑफिशियली वेबसाइट में जाकर जो है आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके जो है चेक कर सकते हो कि आपकी काउंसलिंग किस दिन है। तो एक बार मैं आपको एक और नोटिफिकेशन जो इन्होंने जारी की है, तो मैंने आपको वैसे बताया ही है स्टार्टिंग में कि तीन चार नोटिफिकेशन जो है इन्होंने जारी करी हैं। तो ये दो सौ सतारह पेजेस की जो है ये पीडीएफ है। तो इसमें टोटल जो मैं आपको बता देता हूँ जो कैंडिडेट्स की जो काउंसलिंग डेट रहेगी कब तक रहेगी, तो इन्होंने 12 अक्टूबर से जो है स्टार्ट करी है काउंसलिंग, तो ये चलेगी। तो आप देखते हैं कि ये सोलह सौ सतारह सौ से ऊपर जो कैंडिडेट्स ने जो है ये काउंसलिंग अटेंड करने वाले हैं। तो मैं आपको टोटल जो बता देता हूँ कितने हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो को आप अभी से शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, ताकि जिन भी कैंडिडेट्स की जो काउंसलिंग होगी तो उनको डेट के बारे में पता लग सके। और मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर हमारी स्पोर्ट्स कैटेगरी के अलावा बाकी कैटेगरीज़ की जो काउंसलिंग होगी वो कब होगी, तो उसकी जो है अब ये मैं पीडीएफ जो है आपको बता रहा हूँ, तो उन्हीं कैंडिडेट्स की जो है ये काउंसलिंग होने वाली है अब। तो इसमें मैं बताता हूँ आपको। तो दोस्तों टोटल जो ये सीरियल नंबर हैं ये आप देख सकते हैं 7564 सीरियल नंबर तक जो है ये कैंडिडेट्स हैं। तो काउंसलिंग जो है ये 12 तारीख से लेकर जो है ये 23 अक्टूबर तक जो है चलेगी। तो एक और नोटिफिकेशन है उसके बारे में बताता हूँ आपको। तो जो सेकंड नोटिफिकेशन उन्होंने जारी की है यहाँ पे, notification regarding chart showing category wise allotment for seats of subsidised seats DElEd session 2020 से 22 तक जो है फॉर प्राइवेट एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट्स की। तो दोस्तों जो प्राइवेट एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट्स हैं तो उनकी जो है इन्होंने यहाँ पे टोटल जो है सीटें बता रखी हैं, नॉन सब्सिडाइज्ड सीटें। तो टोटल जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेवन सेवन फाइव सात सौ पचहत्तर जो है नॉन सब्सिडाइज्ड सीटें जो हैं रहने वाली हैं। तो कैटेगरी वाइज जो है इन्होंने बता रखा है और यहाँ पे जो है कौन कौन से प्राइवेट जो कॉलेजेस हैं तो यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं। तो टोटल जो प्राइवेट कॉलेजेस जो हैं यहाँ पे तो आप देखते हैं कि टोटल जो है 28 प्राइवेट कॉलेजेस हैं। तो इसमें जो है इन्होंने हर कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पे बता रखा है, आप देखते हैं general, OBC, SC, ST, ex serviceman, IRDP, और टोटल जो है ये हर जो कॉलेज में 50-50 सीटेज जो हैं इन्होंने बता रखी है। यहाँ पे टोटल जो है आप देखते हैं कि सब्सिडाइज जो इन्होंने यहाँ पे जो है ये ओनली नॉन सब्सिडाइज जो है ये प्राइवेट कॉलेजेस में जो है नॉन सब्सिडाइज सीटें जो है भरी जाती हैं और सब्सिडाइज जो होती हैं वो गवर्नमेंट में भरी जाती हैं। तो नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन है इसके बारे में बात करते हैं। तीसरे नंबर पर जो नोटिफिकेशन है ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। काउंसलिंग शेड्यूल जो है जारी किया है, इसी की बात कर रहा था मैं आपको नंबर के वाइज जो है किस नंबर से लेकर कितने नंबर तक जो है ये काउंसलिंग होगी। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि इसमें इन्होंने बता रखा है यहाँ पे कि 30/9/2020 को जो है ये इन्होंने जारी की थी, तो ये आज जो है अपलोड हुई है वेबसाइट पर। तो इसमें इन्होंने अधिसूचित किया जाता है कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा दो वर्षीय diploma in elementary education DElEd स्तर 2020 से 22 के लिए सरकारी डाइट तथा निजी मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में डीएलएड सीईटी 2020 की परीक्षा में प्राप्त अंकों के अनुसार प्रवेश हेतु काउंसलिंग प्रक्रिया के अंतर्गत जिला स्तर की सभी 12 सरकारी डाइट्स में सोशल डिस्टेंसिंग के साथ दिनांक 12/10/2020 से दिनांक 23/10/2020 तक प्रातः 10 बजे से सायं 5 बजे तक अभ्यर्थियों की स्क्रीनिंग प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी, जिसमें उनके मूल प्रमाण पत्रों का सत्यापन, प्रमाण पत्रों की संख्या सत्यापित प्रतियां की प्राप्ति के साथ ही अभ्यर्थियों द्वारा सीट लेने हेतु अपनी प्राथमिकता के आधार पर वरीयता क्रम में विकल्प बायोडाटा प्रपत्र पर प्रस्तुत किए जाएंगे, जिसके लिए अभ्यर्थी अपनी सुविधा अनुसार किसी एक निकटतम सरकारी डाइट में भाग ले सकते हैं। सरकारी डाइट में प्रमाण पत्रों के सत्यापन व विकल्प प्रस्तुत करने बारे जो है अभ्यर्थियों द्वारा प्रवेश परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर तिथियां जो है घोषित करी गई हैं। तो यहाँ पे जो है किस नंबर से लेकर जो है किस नंबर तक जो है इन्होंने किस डेट को काउंसलिंग होगी, तो ये आप देखते हैं कि जो अंक प्राप्त किए हैं जिन्होंने 69 से लेकर 91 के जो कैंडिडेट्स होंगे इनके बीच में उनकी 12/10 को काउंसलिंग होगी, और जिनके 64 से लेकर 68 नंबर तक हैं तो उन, उनकी 13 तारीख को होगी। जिनके 61 से लेकर 63 नंबर तक है उनकी चौदह तारीख को जो है काउंसलिंग होगी, और जिनके 59 से लेकर 60 नंबर्स तक जो उनके अंक हैं उनकी जो है ये 15/10/2020 को होगी। तो ऐसे जो है आप देखते हैं इस वीडियो को पॉज करके और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है ये वाली। और आपको जो सरकारी जो 12 डाइट्स हैं उनमें आप किसी भी जो आपके घर के नज़दीक डाइट होगी तो उसमें आप जो है काउंसलिंग कर सकते हैं। तो इसमें इन्होंने जहाँ पे बता रखा है आप देखते हैं पूरी नोटिफिकेशन जो है आपको ये जो ऑफिशियली वेबसाइट है उसमें आपको मिल जाएगी। तो मेरिट लिस्ट जो है अनुसार दिनांक 12/10/2020 से दिनांक 23/10/2020 तक जो है काउंसलिंग प्रक्रिया हेतु चयनित अभ्यर्थियों की तिथिवार सूची बोर्ड वेबसाइट पर जो है जारी कर दी है, जो मैंने आपको पहले ही बताई काउंसलिंग का जो शेड्यूल इन्होंने बता रखा है नंबर वाइज, तो वही जो है मैंने आपको जो पीडीएफ बताई थी दो सौ सतारह पेजेस की, तो उसी पीडीएफ की जो है ये यहाँ पे बात कर रहे हैं। और जो biodata cum preferential order form जो होगा वो अपनी सुविधा एवं प्राथमिकता के आधार पर जो है वरीयता प्रक्रम में सीट विकल्प भरकर तथा अपने समस्त मूल शैक्षणिक प्रमाण पत्र कैटेगरी सब कैटेगरी जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उनको आप ले जाना साथ में। अगर आपको कोई इंक्वायरी है तो आप इस नंबर पर जो है कांटेक्ट करके पूछ सकते हो। तो यहाँ पे नीचे जो है इन्होंने यहाँ पे बता रखा है, यहाँ पे जो प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थक एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु प्रेरित है। तो यहाँ पे नीचे जो है इन्होंने यहाँ पे फॉर्म के बारे में जो है बता रखा है थोड़ा सा, तो आप ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। तो जो नेक्स्ट जो ये नोटिफिकेशन थी ये biodata cum preferential order form for the counselling for two year DElEd session 2020-22 in respect of government DIETs private affiliated institutes in Himachal Pradesh. तो ये बायोडाटा फॉर्म जो है ऐसा जो है फॉर्म ये आपको भरना होगा। इसमें जो है आपको अपना सीरियल नंबर जो है मेरिट लिस्ट का भरना है, जो आप मेरिट लिस्ट मैंने आपको बताई उसमें आप देख सकते हैं और कितने मार्क्स आपके यहाँ पे आपने भरने हैं। नेम ऑफ फॉर काउंसलिंग और डेट ऑफ काउंसलिंग जो है यहाँ पे आपने भरनी है, किस दिन जो है आपकी काउंसलिंग है, और नेम ऑफ डाइट कौन सी डाइट में आप जो है काउंसलिंग करने जा रहे हैं। आपने यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट लिखना है और यहाँ पे डीएलएड रोल नंबर लिखना है और यहाँ पे category, sub category, name of candidates, father name, correspondent address, pin code, mobile number, date of birth यहाँ पे लिखनी है आपने। मैं आपको पूरे फॉर्म के बारे में बता देता हूँ। और आपने यहाँ पे इन वर्ड्स में जो है यहाँ पे आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होगी वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं एज़ पर मैट्रिकुलेशन, और आपकी जो प्लस टू होगी उस सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ होगी उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और यहाँ पे जो self attested copy of certificates be arranged and attached in the following order, जो आपको सर्टिफिकेट अटैच करने हैं वो यहाँ पे आप लिख दें। यहाँ पे इन्होंने जो है बता रखे हैं मैट्रिक्स का, टेंथ प्लस टू का, graduation, final year certificate, bonafide, main category कौन सी है, सब कैटेगरी कौन सी है। और नीचे जो है आप प्लस टू के यहाँ पे जो है आपने मार्क्स लिखने हैं, परसेंटेज लिखनी है। और नीचे जो है ये डिक्लेरेशन बाय द कैंडिडेट्स जो है यहाँ पे बता रखा है कि आपको जो है यहाँ पे नेम ऑफ डाइट गवर्नमेंट यहाँ पे इन्होंने बता रखा है, ये गवर्नमेंट डाइट्स जो है इन्होंने सारी बता रखी हैं कहाँ कहाँ पर हैं। तो आपको name of DIET in preferential order for admission written by candidates only, तो आपको कौन सी जो है आपको डाइट चाहिए, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में चाहिए, वो आप जो है यहाँ पे भर सकते हैं। ठीक है, तो इन डाइटों में से जो है आपको फर्स्ट प्रेफरेंस कौन सी देनी है, जो आपको मतलब कि जिस डाइट में जाना चाहते हैं, अगर वो ना मिले तो आप नेक्स्ट वाली पे जा सकते हैं, मतलब कि ये नेक्स्ट वाली पे आपको सीट दे देंगे। तो उस प्रकार से जो है आप यहाँ पे अपनी जो है प्रेफरेंशियल भर दें। और please see fee structure applicable for private directly managed institute, और जो ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट है आप इस पर भी जो है आप अपने जो है प्रेफरेंशियल जो है आप भर सकते हैं कि कौन सी इंस्टीट्यूट अगर आपको गवर्नमेंट नहीं मिलता है तो आपको प्राइवेट इंस्टीट्यूट कौन सा चाहिए, तो आप जो है यहाँ पे अपनी प्रेफरेंस भर दें। तो सभी जो है प्राइवेट कॉलेजेस मैंने आपको बताए, तो उसमें जो है सेवन सेवन फाइव जो है उन्होंने नॉन सब्सिडाइज सीटें जो है रखी हैं सात सौ पचहत्तर। तो नीचे यहाँ पे आपने जो है अपना सिग्नेचर भरनी है और सॉरी लिखना है, सिग्नेचर करने हैं यहाँ पे, और यहाँ पे प्लेस डेट और प्लेस लिखनी है डाइट की, और signature of DIET committee member, जो कमेटी मेंबर होंगे डाइट के उन्होंने यहाँ पे भरने हैं। और नीचे जो है ये ऑफिस यूज़ रहेगा, ये आपने नहीं भरना है। तो ठीक है, तो ये इतना सा फॉर्म है, तो आपको जो है फिलअप करके ये ले जाना है। तो नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में बताता हूँ। नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन है ये सब्सिडाइज्ड और जो नॉन सब्सिडाइज्ड मतलब जो सीटें होंगी यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर बता रखा है प्राइवेटली मैनेज्ड डीएलएड 2020 का। तो ये फीस स्ट्रक्चर होगा, तो आप जो है देख सकते हैं कितनी फ़ीस जो है आपकी गवर्नमेंट की लगेगी और कितनी प्राइवेट की लगेगी। तो जो सब्सिडाइज सीट्स होंगी वो यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है पर एनम जो है यहाँ पे लगेगी, और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है पर एनम जो है ये नॉन सब्सिडाइज सीट की लगेगी। तो यह फ़ीस जो है बता रखी है कि कितने कितने कौन कौन से चार्जेस लगेंगे आपकी फ़ीस के, admission, readmission, building fund, house examination, magazine fund, identity card के जो पूरा जो यहाँ पे इन्होंने फीस स्ट्रक्चर बता रखा है, तो आप जो है पूरा डिटेल में देख सकते हैं। नेक्स्ट जो है ये ये institute guidelines for screening and verification of certificates के बारे में मैंने आपको एक बार बता देता हूँ। तो इंस्ट्रक्शन एंड गाइडलाइंस जो है इन्होंने यहाँ पे दे रखी हैं सारी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होगा वो प्लस टू होगा और equivalent examination with at least fifty percent marks जो है आपके होने चाहिए।
और आपको रिलैक्सेशन भी दी जाएगी S C S T O B C के लिए जो है फाइव परसेंट जो है मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए जो है फाइव परसेंट रिलैक्सेशन दी जाएगी। और आपकी एज लिमिट जो होनी चाहिए वो सतारह से बत्तीस साल के बीच में जो है आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। I R D P B P L के कैंडिडेट्स हैं तो उनका जो है जो सर्टिफिकेट होगा shall be issued by the competent authority within six months on the date of counselling. Counselling से इन्होंने जो बता रखा है कि विद इन सिक्स मंथ जो है आपका जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए काउंसलिंग डेट से पहले। तो एस सी एस टी का भी इन्होंने इसी प्रकार जो है यहाँ पे बता रखा है और ओ बी सी का भी इन्होंने जो है within two years of the date of counselling जो है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इन्होंने सर्टिफिकेट्स के बारे में बता रखा है। तो आप जो है यहाँ पे पूरे डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से जो है इन्होंने इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस जो है यहाँ पे बता रखी हैं। तो दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट नोटिफिकेशन। तो दोस्तों मैंने आपको वन बाय वन जो है सारी नोटिफिकेशन जो है ये बता दी हैं जो भी यहाँ पे अपलोड हुई थी आज ऑफिशियली वेबसाइट में। तो अगर दोस्तों ये आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को ज़रूर से SUBSCRIBE कर रखें, क्योंकि जो सभी नोटिफिकेशंस के बारे में आपको जो है किसी ने भी नहीं बताया होगा जितनी डिटेल में मैंने आपको इस वीडियो में बता रखा है। तो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें ताकि उनको भी जो है इस लेटेस्ट और नोटिफिकेशन के बारे में पता लग सके, क्योंकि इन्होंने जो है एक दो तीन चार पाँच छः छः नोटिफिकेशन जो है इन्होंने ये जो D L Ed C T 2020 की जो काउंसलिंग होनी है तो उसके रिलेटेड जो है इन्होंने जारी की है। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।